हाँ जी, गुड इवनिंग। सो आज हम डिस्कस करेंगे हमारा Railway Special GK का सेट और प्लस हम डिस्कस करेंगे हमारे Static क्वेश्चन। ठीक है, अगर आवाज़ आ रही है तो प्लीज़ थम्स अप दे दीजिए। हाँ जी, बिल्कुल आवाज़ पहुंच रही है। हाँ जी, गुड इवनिंग। ठीक है जी, आवाज़ आ रही है, बिल्कुल आ रही है। ठीक है, सो ओके <clears throat> क्लास स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, कल आज सुबह हमने 100 जीएस क्वेश्चन डिस्कस किए थे। 100 में मैंने 80 क्वेश्चन करवाए थे और वो 20 क्वेश्चन अभी करेंगे और कुछ हम Static क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ठीक है, और कल से हमारी क्लासेस फिर वही वैसे ही आ जाएंगी। And plus one more question is कि जो पेड कोर्स वाले बच्चे कह रहे थे वीडियोज़ वगैरह का, वीडियोज़ बन चुकी हैं। वीडियोज़ ऐसे है कि 6 बजे या 7 बजे, मैक्सिमम 8 बजे तक आपको अपलोड हो जाएंगी आपके पेड कोर्स के अंदर। आज हमने ओशनोग्राफी उसके अंदर ख़त्म कर दिया है, मतलब ज्योग्राफी का पहला पार्ट हमने डिस्कस कर दिया है। उसके अंदर सारी वीडियो डाउन हो जाएंगी। I think part 9 तक है, 9 पार्ट्स हैं उसके अंदर, तो वो सारी वीडियोस जो हैं आज ही अपलोड हो जाएंगी, लेकिन कुछ टाइम में 8 बजे तक मैक्सिमम अपलोड हो जाएंगी। ठीक है, और प्लस आपको बता दूं कि 2 पेड कोर्सेज हैं मेरे, तो आप परचेज़ कर सकते हैं। तो दिखाइए सर पहला course. So first course is the general awareness का 10,000 एमसीक्यू कोर्स, जो जो मैं अभी बात कर रहा हूँ ओशनोग्राफी वाली, वो इसके अंदर बात कर रहा हूँ। ठीक है, इसके अंदर हमने अपलोड करे हैं, मैंने 9 पार्ट्स इसके अंदर अपलोड करने हैं, मतलब टोटल 9 पार्ट्स हो जाएंगे ओशनोग्राफी के। I think पहले मैंने 3 कर रखे हैं। ठीक है, सो ये कोर्स आपका ईएमआई के ऊपर अवेलेबल है। और दूसरा कोर्स मेरा आता है जीएस कोर्स। ये कोर्स हमारा थियोरी कोर्स है, इसके अंदर हमने टॉपिक वाइज डिस्कशन प्रॉपर तरीके से कर रखी है, थियोरी टॉपिक्स की चैप्टर वाइज कर रखी हैं, और एमसीक्यू में भी ऐसा ही है, चैप्टर वाइज सब कुछ डिस्कस किया हुआ है। तो आप इस कोर्स को परचेज कैसे करोगे वो मैं आपको बता देता हूँ। Study IQ की ऐप आपको डाउनलोड करनी है, Study IQ ऐप आप डाउनलोड कर लेना। ठीक है, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो या फिर नीचे आपको कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा वहां से। और आपको ऐसे होम पेज नजर आएगा। होम पेज के ऊपर यहाँ पे जैसे बेस्ट सेलिंग लिखा हुआ है ना, जहाँ पे मेरा हाथ है, तो यहाँ पे साथ में क्या लिखा हुआ है, व्यू ऑल। तो व्यू ऑल के ऊपर दबाना, दूसरे तीसरे नंबर के ऊपर मेरा जीएस कोर्स नजर आ जाएगा। ठीक है, जो मेरा थियोरी कोर्स है, और लास्ट में जाके आपको नजर आ जाएगा 10,000 का एमसीक्यू कोर्स। ठीक है, तो ये कोर्स जो है ये 10,000 एमसीक्यू है, 10,000 रुपये का नहीं है, 10,000 एमसीक्यू है। जीएस कोर्स में एक कूपन कोड लगा लेना वीआईपी 500, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और 10,000 एमसीक्यू हमने चैप्टर वाइज डिस्कशन प्रॉपर तरीके से डिटेल में कर रहे हैं, तो इन कोर्सेज को आप परचेज कर सकते हो प्रेपरेशन आगे बढ़ाने के लिए अपनी। ठीक है, क्योंकि काफ़ी चीज़ें न्यू होती हैं आप लोगों के लिए। चलिए जी, लगाइए सर आज पहला क्वेश्चन। अच्छा, एक चीज़ और आपको बता दूं कि आप कहते रहते हो कि सर पीडीएफ कहाँ पे मिलती है, हमें नोटिफिकेशन नहीं मिलती लेक्चर की। कोई भी नोटिफिकेशन कुछ भी तो आपको मिलेगा यहाँ पे। ये है हमारा टेलीग्राम का ग्रुप। ठीक है, तो टेलीग्राम ग्रुप के साथ मेरे साथ जुड़ जाना। dr vipan goyal के नाम से बहुत बच्चे हैं यहाँ पे, 71,000 प्लस बच्चे हैं यहाँ पे, 71,000 प्लस हैं। तो यहाँ पे सारे बच्चों की इन्फॉर्मेशन शेयर होती है, current affair, paid courses, anything, जो भी free videos and lectures, PDF सब कुछ मैं यहाँ पे शेयर करता हूँ, ठीक है। और किसी के साथ मत जुड़ जाना, इसके मेरे नाम के बहुत सारे चैनल हैं, बट इससे जुड़ जाना, 71,000 प्लस चैनल मतलब स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे। और आप मेरे से जुड़ कैसे सकते हैं, मेरे से बात करने के लिए इंस्टाग्राम के ऊपर मेरे से बात कर सकते हैं, dr vipan goyal के नाम से आप मुझे फॉलो कर लीजिए। और यहाँ पर आप मतलब मेरे से कुछ भी अगर कोई क्वेश्चन हो रिगार्डिंग कोर्स, रिगार्डिंग एनीथिंग, तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। अगर मैं जवाब नहीं देता ना काफ़ी बच्चों का, पहले तो हेलो हेलो मत बजा करो, सीधा क्वेश्चन भेजा करो कि मतलब को क्या बात करनी है। और दूसरी बात ये है कि कोई भी क्वेश्चन होता है, अगर आपका कोई डाउट होता है ना, तो मैं वो डेली क्लास में ही डाल देता हूं ताकि आपका डाउट सब बच्चों के साथ क्लियर होता जाए, ठीक है। तो चलते हैं आज हम क्वेश्चन की तरफ। लगाइए सर। तो पहले आज, आज हम 81 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे क्योंकि 80 हमने डिस्कस कर लिए थे। हाँ हाँ बिल्कुल करवाएंगे भाई। 81 देखिए क्वेश्चन है, who is considered as a real founder of the Gupta empire. Gupta empire जो है इसके रियल फाउंडर बताने हैं कौन है रियल फाउंडर। देखिए रियल और फाउंडर वर्ड का मतलब का डिफरेंस होता है। फाउंडर मतलब जिसने शुरू किया, तो वो कौन थे? वो श्री गुप्ता थे। जो फाउंडर थे वो कौन थे आपके? श्री गुप्त, ठीक है, श्री गुप्त थे। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए रियल फाउंडर, तो रियल फाउंडर कौन थे आपके, जो मतलब असली वाले थे, वो थे आपके चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त वन। चंद्रगुप्त वन ने जो है सारा काम स्टार्ट किया था और यही पर्सन है जिसने गुप्ता एम्पायर को अलग ऊंचाइयों पे ले गए थे। और ये चंद्रगुप्त वन वही हैं जिन्हों जिनके पास जो टाइटल था, that is कौन सा टाइटल था इनके पास? महाराज अधिराज का टाइटल था, ठीक है, महाराज अधिराज का टाइटल था। तो इस क्वेश्चन, भाई इस क्वेश्चन को ध्यान से समझो, क्वेश्चन क्या पूछा गया है, उसने रियल फाउंडर बोला है। तो रियल फाउंडर जब बात आती है तो आपका आंसर इसमें आएगा चंद्रगुप्ता वन, बी ऑप्शन बनेगा इसमें, बी ऑप्शन बनेगा, डी नहीं बनेगा। वो फाउंडर अगर आता तो आप इसको लगा देते हैं, रियल फाउंडर तो यही है, इन्हें इनके कारण ही पूरा साम्राज्य जो है खड़ा हुआ था, ठीक है। और बाकी जहाँ पे जो ऑप्शन है, जैसे कि जैसे कि आपका चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त द्वितीय वो हैं जिनको विक्रमादित्य का टाइटल था, और जिन जिन्होंने आयरन पिलर, आयरन पिलर आपको पता होगा ये कहाँ पे है, मेहरौली, मेहरौली कुतुब मीनार के पास। तो वो जो है वो किसके ऊपर, मतलब नाम के ऊपर किसने बनवाया था? चंद्रगुप्त द्वितीय ने बनवाया था, ठीक है। एंड एक यहाँ पे नाम लिखा हुआ है समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त कौन है? समुद्रगुप्त जिसे आप कहते हैं Napoleon of India. Napoleon of India किसने बोला था? वी ए स्मिथ ने बोला था, ठीक है। और one more question is there कि इनके ऊपर इन्होंने सिक्के सिक्के जारी किए थे जिसके ऊपर ये वीणा वीणा को प्ले करते हुए नजर आ रहे थे। समुद्रगुप्त जो है इनको और क्या कहते हैं, समुद्रगुप्त जो है इनका प्रयाग प्रशस्ति एक इंस्क्रिप्शन है, अभिलेख है, ठीक है, एक अभिलेख है ये, इसको आप इलाहाबाद इंस्क्रिप्शन भी कह देते हो। और ये किसकी है? हरिसेन की। और ये किसकी है जी? ये एक्चुअली में समुद्रगुप्त के ऊपर लिखा गया है सारा पॉइंट, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बना B option, yes B option बनेगा चंद्रगुप्त वन, यस। चलिए जी आगे।
नहीं, मेरी क्लास रेगुलर होती है भाई। वो थोड़ा सा एक कैंपेन चल रही थी, ट्विटर कैंपेन, उसके कारण थोड़ा सा वो इशू हो गया था। और अब तो हमारी फुल क्लासेस ऐसे चलेंगी। जिन बच्चों को नहीं पता, मैं दोबारा बता देता हूँ, सुबह चार बजे हमारे Current Affairs होते हैं, जिसमें मैं लास्ट सिक्स मंथ आठ मंथ के Current Affairs भी डिस्कस कर रहे कर रहा हूँ कल से, मतलब कल सुबह से। और दूसरी बात ये है, हमारी नौ बजे क्लास होती है और तीसरी हमारी ये क्लास होती है। पढ़ लोगे ना मेरे से जीएस, ठीक है, तो देखना exam में ना मेरे पास वो आते होते हैं कि सर मेरा क्लियर हो गया exam, सर मेरा exam क्लियर हो गया, आपका भी आएगा। चलिए जी, आंसर बन गया बी। सो 82 लगाइए सर। हाँ, अगला क्वेश्चन है, in which year was a national food programme, national food for work programme, ये क्या है? देखिए, खाना, फूड मतलब और वर्क मतलब क्या है, वेज एम्प्लॉयमेंट के ऊपर है, यानी कि एम्प्लॉयमेंट देनी है और उसके ऊपर ये क्वेश्चन है, मतलब एम्प्लॉयमेंट के साथ साथ आपको खाना। तो कहने का मतलब ये कौन से ईयर में, ये या तो खराब हो गया क्या है पता नहीं, समझ नहीं आ रहा, ये काला कर देता है बोर्ड को। ओके, तो क्वेश्चन है national food for work programme जो है लॉन्च कब किया गया था? बिल्कुल ये ये गलत आप आंसर दे रहे हो, काफी बच्चे बी आंसर दे रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में सी आंसर है 2004 के अंदर, 2004 के अंदर बात करी गई थी, 2004 के अंदर ये बात करी गई थी, बिल्कुल जी 2004 के अंदर, हाँ 2004 के अंदर, यस 2004 के अंदर, जिसमें आपको 150 बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स को जो है प्रॉपर तरीके से काम, खाना, एम्प्लॉयमेंट सब जाके ये चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। तो आंसर इसमें 2004 बन गया। चलिए जी अगला लगाइए। अगला क्वेश्चन ध्यान से समझना है क्योंकि Static पार्ट है, ईयर के ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है, कोई भी आ सकता है। Shahjahan ascended the Mughal throne in, मतलब शाहजहां को मुगल थ्रोन कब मिला था, मतलब इनको मुगल साम्राज्य कब बनाया गया था। तो 83 क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, ये बने थे 1627 ईस्वी में, 1627 में, और इनका जो कार्यकाल था 1627 से 1658 तक का था, ठीक है, ये ध्यान रखना। 1627 में गद्दी के ऊपर बैठे थे और शाहजहां के टाइम को, शाहजहां के टाइम को क्या बोला जाता है, the golden age of architecture. मतलब जो भी, जो भी इन्होंने बनाया था, बिल्डिंगें वगैरह बनाई थी, शिलालेख बनाए थे, बिल्डिंगें, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा पैसा खर्च किया था मार्केट के अंदर, सब इन्होंने किया था। Mughal age of golden age बोला जाता है इनके टाइम को। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बन जाएगा। और इन्होंने जो है ताजमहल बनाया था, ताजमहल अपनी वाइफ के मतलब याद में, that is called Arjumand Bano Begum उनका नाम है, जिसे आज आप, जिसे आप मुमताज महल के नाम से भी आप जानते हो, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बन गया जी, डी ऑप्शन बन गया। 1627 is the correct answer.
चलिए जी आगे लगाइए। Electric current in a metal wire is due to the flow of. Electric current जो होता है इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, नेगेटिवली चार्ज। तो इसका मतलब क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन्स के कारण जो है ये आपका करंट देखने को मिलता है। तो 84 का answer is A option. A option क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा। यस, ए ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बन जाएगा। और आपको एक चीज बताऊं, इलेक्ट्रिसिटी की जो आपकी यूनिट होती है वो क्या होते हैं, कूलम, ठीक है। और अगर आपसे पूछा चार्ज की, अगर आपसे चार्ज की पूछा, चार्ज की तो होती है कूलम, सॉरी चार्ज की होती है कूलम, ये आपको याद रखना है। चार्ज की यूनिट क्या होती है, कूलम होती है। जो इलेक्ट्रॉन चार्ज आपका घूमता है उसकी यूनिट क्या है, कूलम होती है, ये आपको ध्यान रखिए। चलिए जी अगला लगाइए सर, 85 क्वेश्चन ध्यान से समझना है, क्या कह रहा है। ऐसे जो हिमालयाज जो सतलज और काली रिवर के बीच में आते हैं उनको क्या कहते हैं? सतलज और काली रिवर के बीच में आते हैं उनको क्या कहते हैं? तो क्वेश्चन ध्यान से समझ लीजिए। अभी मैं आपको एक पिक्चर दिखाऊंगा, सर वो पिक्चर लगाना। तो ये है वो पिक्चर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सारा, हाँ लगा दो लगा दो, तो इसमें आपको नजर आ जाएगा क्या, देखो इंडस और सतलज रिवर के बीच में कौन से आ गए, पंजाब हिमालयाज आ गए, ध्यान से समझिए। और उसके बाद सतलज रिवर के बाद सतलज से काली रिवर के बीच में कुमाऊं हिमालयाज आ गए, काली रिवर से तीस्ता रिवर के बीच में हिमालय रिवर आ गए, हिमालय सॉरी ये नेपाल है आपके हिमालयाज आ गए, एंड उसके बाद तीस्ता और ब्रह्मपुत्रा के बीच में असम वाले आ गए। तो इसमें क्वेश्चन जो हमसे पूछा गया था सतलज और काली का पूछा गया था, तो उसमें जो है सतलज और काली के बीच में कौन से हैं, कुमाऊं हिमालयाज हैं। समझ आ गया, I think समझ आ ही गया होगा आप लोगों को। तो सर वो क्वेश्चन लगाओ पुराना। तो ये देखो आंसर इसका क्या बन जाएगा अब आपका 85 का क्या आंसर बन जाएगा, सी ऑप्शन। 85 का सी ऑप्शन बन जाएगा। हिमालयाज कोई भी किसी भी रिवर का वो पूछ सकता है, सी ऑप्शन बनेगा। चलिए जी आगे, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन है अल बेरूनी, अल बरूनी ने अरबी भाषा के अंदर एक बुक लिखी थी। अल बरूनी ने अरबी भाषा के अंदर एक बुक लिखी थी। तो ये जो बुक थी आपकी, ये कौन सी बुक थी अरबी भाषा के अंदर, और ये बुक का नाम पूछ रहा है वो कौन सा नाम था, फटाफट बताइए। यस, बहुत बढ़िया। तो 86 का आंसर क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा, बिल्कुल ए ऑप्शन बनेगा जी। किताबुल हिंद उसको कहा जाता है, ए ऑप्शन बनेगा, किताबुल हिंद इसको कहा जाता है। यहाँ पे ध्यान रखना, भारत मत टिक कर देना, हिंद वर्ड ही साथ है वो उसको ही टिक करना है, किताबुल हिंद वर्ड से टिक करना है आपको, ए ऑप्शन। चलिए जी, क्वेश्चन है अगर हम डिफॉरेस्टेशन करते हैं तो उससे क्या होगा।
एट्टी सेवन्थ क्वेश्चन देखिए क्या होगा। डिफॉरेस्टेशन का मतलब क्या हो गया भाई? डिफॉरेस्टेशन मतलब जंगल वगैरह आपने काट दिए, जंगल वगैरह काट दिए तो क्या क्या हो सकता है? पहले ऑप्शन देखिए, सूखा पड़ेगा, ऑब्वियसली बात है पानी नहीं आएगा क्योंकि ट्रीज जो हैं मतलब ऑब्वियसली बात है रेन खींचने वगैरह मतलब बारिश वगैरह कराने में आपको हेल्प करते हैं। दूसरा, बाढ़ आ सकती है, बिल्कुल आ सकती है। क्यों आ सकती है? क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा हो जाएगी सन की जो, जिसके कारण क्या होगा, सारे ग्लेशियर पिघल जाएंगे, सारे जो हिम पर्वत हैं वो पिघल जाएंगे और सारा का सारा पानी आ जाएगा। तीसरा है सॉइल इरोजन होगा, बिल्कुल आपकी जो मिट्टी है वो सारी की सारी खराब हो जाएगी, हवा पानी किसी भी चीज़ का इफेक्ट पड़ सकता है उस पर। हवा पानी तो है ही नहीं है, हवा का फर्क बहुत पड़ेगा जिसके कारण जो है सॉइल इरोजन देखने को आपको मिलेगा। तो मतलब सत्तासी का आंसर क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा। अगर हम फॉरेस्ट की बात करते हैं तो फॉरेस्ट रिसर्च डिपार्टमेंट हमारा कहाँ पे है? देहरादून के अंदर है। देहरादून के अंदर और भी हेडक्वार्टर्स हैं, जैसे आपकी आईएमए इंडियन मिलिट्री अकेडमी भी वहां पे है, सर्वे ऑफ इंडिया के हेडक्वार्टर्स वहां पे हैं, सर्वे ऑफ इंडिया के, ठीक है, और प्लस फॉरेस्ट रिसर्च डिपार्टमेंट भी यहाँ पे है। तो आंसर इसमें क्या बन गया आपका? सत्तासी का डी ऑप्शन बन गया, डी ऑप्शन। नेक्स्ट लगाइए। बोन डिफॉर्मिटीज अगर occur due to the excessive intake of, देखिए ध्यान समझिए, जो हड्डियां हैं वो खराब हो सकती हैं अगर आप किस चीज का इंटेक ज्यादा कर रहे हो इनमें से। देखिए क्या होता है, आप अगर फ्लोरीन का, फ्लोरीन अगर आप ज़्यादा खा रहे हो तो एक्चुअली क्या होता है कि आपकी जो बोन होती है, हड्डी होती है, बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाती है। जब हार्ड हो जाएगी तो उसके अंदर फ्रैक्चर होने के भी चांसेस उतने रहेंगे। अगर हार्ड हो जाएगी, बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगी ना, फ्रैक्चर होने के चांसेस भी उतने रहेंगे। तो उसको बोन डिफॉर्मिटीज़ के लिए जो है फ्लोरीन रिस्पॉन्सिबल है। दो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, मतलब कर सकती हैं। फ्लोरीन जो है स्केलेटल फ्लोरोसिस भी कर देता है, स्केलेटल मतलब पूरा आपका अस्थि पिंजर पूरा खराब कर सकता है, और दूसरा आपका हड्डियां बोन को कर, कर सकता है। तो मतलब क्या हो गया, दोनों की डिफॉर्मिटीज हो सकती है। और प्लस स्केलेटल बोन तो चलो सेम, मैं इसको सेम भी मान सकता हूं, लेकिन अगर आपसे पूछा ये दूसरा और किसकी हो सकती है, तो डेंटल फ्लोरोसिस भी हो सकती है, दांतों की भी हो सकती है, ठीक है, मतलब दांत भी खराब हो जाते हैं फ्लोरीन का इंटेक ज़्यादा करने से। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, डी ऑप्शन बनेगा, फ्लोरीन। अब फ्लोरीन अगर मैं याद करूं, अगर आपको याद हो, हमने केमिस्ट्री फिजिक्स के अंदर बात करी हुई है, फ्लोरीन जो है सबसे ज्यादा मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, इलेक्ट्रोनेगेटिव, ठीक है। और उसके बाद जो है आपका पोटेशियम, फास्फोरस, ये तो चलो छोड़ो, बस यही याद करो, डी ऑप्शन याद करो, fluorine is the correct answer. Next लगाओ, हमारे बॉडी के अंदर, हमारे ब्लड के अंदर प्लाज्मा कितना होता है, ये पूछ रहा है। पहली बात तो जो ब्लड है हमारा, ब्लड आपका क्या है, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू, तरल संयोजी ऊतक है, हमने सुबह भी डिस्कस किया था, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है, तरल संयोजी उत्तक है, ठीक है। अब ब्लड की पीएच 7.4, ब्लड अगर 100% है तो उसमें क्या होता है, दो हिस्सों में डिवाइड होता है। 55% क्या होता है, वाटर, 55% वाटर होता है जिसमें जिसको आप कहते हो प्लाज्मा, और 45% क्या हो गया आपकी सेल, कोशिका। वो कौन से सेल हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, ये सब आते हैं इसके अंदर, क्लियर। पर बात यहाँ पे प्लाज्मा की आ रही है तो प्लाज्मा 55% है। अब प्लाज्मा मैंने आपको बता दिया, प्लाज्मा के अंदर 90% तो पानी ही होता है, 90% वाटर, और उसके बाद कुछ प्रोटीन्स वगैरह सब कुछ ही देखने को मिलते हैं। अब एक चीज़ बताइए, पानी का काम क्या होता है? पानी को अगर मैं ऐसे फेंक दूं तो आप देखेंगे पानी एक रास्ते से दूसरा रास्ता, तीसरे, चौथा ऐसे बना के जाएगा, ठीक है। तो सेम प्लाज्मा का हमारी बॉडी में भी यही काम है। हमारी बॉडी में काम क्या है इसका कि अगर हम कुछ भी हमारी बॉडी में कहीं पे भी एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाना, कोई एक जगह से कोई भी एनीथिंग, कोई भी चीज़ इधर उधर करनी, ठीक है, तो वो आपका प्लाज्मा का फंक्शन होता है, ब्लड प्लाज्मा का, क्लियर। तो आंसर इसमें क्या बन गया जी आपका, सी ऑप्शन बन गया। 55% is the correct answer, 55% बिल्कुल सी ऑप्शन बनेगा। ये क्लासेस बहुत काम आएंगी जो आपके exam है, तो मैं हमेशा आपको ये कहूँगा, चाहे आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, तीनों क्लासेस ज्वाइन कर लो मेरी, आपका जीएस हिला हिल भी नहीं पाएगा। मतलब कहने का मतलब यह है कि कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आपका जीएस का रह जाए। सुबह Current Affairs की क्लास, सुबह मॉर्निंग में आपकी जो हमारी जीएस की क्लास और ये वाली जीएस की क्लास, अल्टीमेट अल, अलग लेवल पे चले जाओगे जीएस में तो, ठीक है। चलिए सर अगला लगाइए, अगला क्वेश्चन है नाइन्टियथ, नब्बे क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखो क्या कहता है, the method of protecting iron from rust the coating of zinc is called. क्या कहते हैं देखिए, क्या इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि लोहा है, लोहे के ऊपर जंग लगी। पहले तो अब आपको यहां पे क्वेश्चन पे क्वेश्चन निकालते हैं, जंग क्यों लग सकती है, क्यों लग सकती है? जंग लगने के लिए दो कारण होते हैं, एक पानी, एक हवा, दो, ठीक है। ये हो गया जी, चलो जंग लग गई। फिर क्या कह रहा है वो, उसके ऊपर उसने क्या कर दिया, जिंक लगा दिया, उसको क्या कहेंगे? पर मैं एक चीज यहां पे एक क्वेश्चन और करना चाहूंगा आपसे कि जब भी जंग लगती है तो लोहे का भार कम हो जाता है, ज्यादा हो जाता है? लोहे का भार ज्यादा हो जाता है, नो डाउट अंदर से खोखला हो जाता है, लेकिन लोहे का भार ज्यादा हो जाता है, जंग लगी हुई चीज का भार ज्यादा हो जाता है, अंदर चाहे खोखला है। अब इस जंग को हटाने के लिए हम जिंक डाल देते हैं, तो उस मेथड को आप क्या कहते हैं, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। That method is called galvanization. Nineteenth का ए ऑप्शन बनेगा, गल्वनीकरण उसको कहा जाता है, गैल्वनाइजेशन, गल्वनीकरण कहते हैं। अब दूसरा ऑप्शन देखो क्या कहता है, rancidity. What is the meaning of rancidity? Rancidity का मतलब क्या होता है? रेंसिडिटी का मतलब होता है खट आ, मतलब खराब होना किसी चीज का, खाने वगैरह का, खास करके मैं कहूंगा फैट वाली चीजों का।
क्या होता है कि अगर हम खाना रख दें तो उसमें हवा जाएगी, ऑब्वियसली बात है हवा जाएगी, अगर खुला खाना पड़ा है तो जैसे हवा जाएगी तो उसमें बैक्टीरिया पैदा हो जाएंगे। तो आप देखते होंगे कि अगर आपने सपोज खाना रखा है कहीं पे खुला छोड़ दिया या ऐसे पड़ा है काफ़ी टाइम से, टेम्परेचर कंडीशन वेरी कर गई, तो उस खाने से स्मेल आने लग जाती है। वो स्मेलिंग एजेंट, मतलब वो स्मेलिंग क्यों आती है? क्योंकि बैक्टीरिया वहाँ पे पैदा हो गई, ऑक्सीडेशन हो गया फूड का, ऑक्सीकरण ऑक्सीकरण हो गया फूड का, जिसके कारण वो आपकी रेंसिडिटी हो जाएगी। एलॉय क्या होता है? एलॉय वो चीज़ होती है जिसमें एक मेटल हो, किसी चीज़ का मिक्सचर लेकिन एक मेटल होनी चाहिए, वो एलॉय होता है, ठीक है। सो दैट्स इट, ये आपको याद करना है, आंसर इज ए ऑप्शन. चलिए जी, ऑपरेशन कैक्टस, ऑपरेशन कैक्टस जो है इंडियन मिलिट्री एकेडमी का, इंडियन मिलिट्री का एक ऑपरेशन था। ये कहाँ पे था? देखिए इंडियन मिलिट्री जो होती है बाहर देशों के अंदर भी जाती है, जहाँ पे वो पीस कीपिंग करती है, शांति बना के रखती है। अगर हमें कोई कहता है कि हाँ हमारी हेल्प करो तो हम जाते हैं, मतलब इंडिया जाता है, इंडिया की आर्मी वगैरह जाती है। तो ये ऑपरेशन कैक्टस जो हुआ था 1988 के अंदर देखने को आपको मिला था। ये कहाँ पे? मालदीव्स के अंदर। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? 91 का ए ऑप्शन बनेगा, ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, ए ऑप्शन। चलिए जी अगला, ब्लड प्रेशर जो होता है, ब्लड प्रेशर, ब्लड प्रेशर जो होता है ये किससे मेजर किया जाता है? बता दीजिए फटाफट। ब्लड प्रेशर यहां से कैसे मेजर किया जाता है? नॉर्मल ब्लड प्रेशर तो सबको ही पता होगा, चलो बता देते हैं फिर भी कई बार एग्जामिनर पूछता ही पूछता है आपसे। नॉर्मल ब्लड प्रेशर ये होता है, अगर 140 चला जाए, 100 चला जाए तो इसका मतलब क्या हो गया भाई, आपका ब्लड प्रेशर हाई है। सोचने से, कोई चीज़ सोच रहे हो या फिर आप भाग के आए हो तब भी ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, ठीक है। तो इसको मापने वाला जो यंत्र है वो है स्फाइगोमैनोमीटर। सी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि ये मापते कैसे हैं, मतलब आर्टरी से या वेन से, धमनी से या शिराएं से। तो ये हम धमनियों से मापा जाता है, आर्टरी से मापा जाता है। जब भी ये होता है यहाँ पे, जब वो मतलब बांधते हैं, जहाँ पल्स वगैरह होती है, जहाँ यहाँ से आपको चूज देखने को मिलता है, अगेन वो सारी चीज़ें जो देखते हैं ना वो आपकी आर्टरीज वगैरह को देखते हैं, धमनियों को देखते हैं। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। बाकी यहाँ पे ऑप्शन थर्मोमीटर, इसे थोड़ा सा कम करो, थर्मोमीटर, थर्मोमीटर टेम्परेचर का है, ठीक है। बैरोमीटर प्रेशर का है, दाब का है, और लैक्टोमीटर दूध की प्योरिटी का है कि दूध कितना प्योर है, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बन गया आपका? सी ऑप्शन बन गया जी। क्लियर। स्फाइग्मोमैनोमीटर इसको कहा जाता है, सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। चलिए जी आगे, इनमें से कौन सा ऐसा सब्सटेंस होता है जो यूरिन में मिलता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। यूरिन के अंदर सब्सटेंस जो है वो कौन सा मिलता है? यूरिन के अंदर सब्सटेंस जो है इनमें से वो कौन सा मिलता है? यूरिन, ठीक है। यूरिन के अंदर दो तीन चीजें आपको याद करनी है। 95% क्या होता है? वाटर। 95% क्या होता है? वाटर होता है। चलो जी ये भी याद कर लिया। 2.7% क्या होता है? यूरिया। चलो ये भी हो गया जी हमारा याद। 0.3% क्या होता है? Uric acid.
क्लियर। और कितना रह गया पीछे? दो परसेंट। दो परसेंट होते हैं सॉल्ट। क्लियर। और कुछ कंटेंट इसी में ही से निकल आता है आपका क्रेटिनिन का। तो आंसर इसमें क्या बन गया आपका? बी ऑप्शन बन गया। क्रेटिनिन देखने को आपको मिलता है, क्रेटिनिन। क्लियर। ये बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल। अगर आपकी फंक्शन, आपकी किडनी फंक्शन नहीं करती, अगर आपकी किडनी फंक्शन सही तरीके से नहीं करती तो जो क्रेटिनिन लेवल है ना, ये आपका कम हो जाता है। क्रेटिनिन लेवल जो है ये कम हो जाता है अगर आपकी जो किडनी है ढंग से काम नहीं करती। तो आंसर इसमें क्या बन गया आपका? बी ऑप्शन बन गया। क्लियर? यस, बी ऑप्शन बन गया। व्हाइट ब्लड सेल्स लिखा गया है। व्हाइट ब्लड सेल्स क्या करते हैं? इन्फेक्शन के अगेंस्ट काम करते हैं, एंटीबॉडी प्रोडक्शन, इम्यूनिटी देना, सब काम उसका है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। चलिए जी अगला लगाइए। क्वेश्चन है, हमारे एटमॉस्फेयर में, वायुमंडल में इट्स पराबैंगनी किरणें दैट इज यूवी रेज आती हैं, तो ये एब्जॉर्ब कौन करता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन हमें सिंपल की तरफ नहीं जाना, हमें एक्सप्लेनेशन की तरफ जाना, ज्यादा जाना है। ठीक है, पहली बात तो एटमॉस्फेयर में यूवी रेज हैं। यूवी रेज जब आती हैं तो सबको पता है ट्रोपोस्फियर है जी, क्षोभमंडल, समताप मंडल स्ट्रेटोस्फियर, मीजोस्फियर, फिर उसके बाद थर्मोस्फियर जिसे आप आइनोस्फीयर कहते हो, और बाहर में स्पेस एक्सोस्फीयर। अब क्या होता है, यहाँ पे हमारी एक लेयर होती है जिसे आप कहते हो ओजोन लेयर, जो स्ट्रेटोस्फियर जो समताप मंडल में होती है। यूवी रेज आती हैं तो यहाँ पे आपकी बच जाती है, मतलब नहीं करने देते ये, मतलब पास नहीं करने देते। तो इसका मतलब ओजोन हमें बचाता है। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पे ये है ओजोन के ऊपर, पहले ओजोन बनता कैसे है? O2 प्लस O के कारण, that is O3 is called आपका ओजोन कहते हैं। ठीक है, वन क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि जो ओजोन होती है ये दो तरीके की होती है, एक बैड ओजोन होती है और एक होती है गुड ओजोन। जो गुड वाली है वो गुड वाली कौन सी है आपकी? ये समताप मंडल वाली, दैट इज स्ट्रेटोस्फियर वाली। क्यों? क्योंकि ये यूवी रेस को अंदर जाने से रोक रही है। और बैड ओजोन क्या होती है? ये जो ट्रोपोस्फियर क्षोभ मंडल है यहाँ पे खड़ी हो जाती है, ये ट्रोपोस्फियर में, क्षोभ मंडल में क्या होता है, नीचे जहां पे हम, यहाँ पे हम रह रहे हैं तो हमारे जितना भी हम इलेक्ट्रिसिटी, धुआं वगैरह गंद मंद जो है वो ऊपर आके यहाँ पे जम जाता है। तो जब जम जाता है ना तो ये क्या बन गया आपका bad, bad tropospheric ozone layer बन गई यहाँ पे, समझ आ गया। तो इसीलिए बैड ओजोन जो है वो ट्रोपोस्फियर में है, गुड ओजोन जो है स्ट्रेटोस्फियर में है, ये याद रखना। तो आंसर इसमें क्या बन गया आपका? सी ऑप्शन बन गया। ठीक है, अब बात करते हैं स्ट्रेटोस्फियर के ऊपर। समताप मंडल के अंदर जो जेट प्लेन्स होते हैं ना, जितने भी इंजन्स वगैरह जो आपके एरोप्लेन वगैरह होते हैं यहाँ पे चलते हैं। ट्रोपोस्फियर क्षोभ मंडल की बात करूं, जितना भी मौसम की जानकारी वगैरह होती है, चाहे बारिश ले लो, बादल ले लो, एनीथिंग, वो ट्रोपोस्फियर में देखने को मिलता है क्षोभ मंडल में। मीजोस्फियर जो होती है आपकी सबसे कोल्डेस्ट लेयर है, जो हमारे रेडियो सिग्नल्स आते हैं वो इस लेयर से आते हैं, that is thermo and ionosphere से, और बाहर तो आपकी स्पेस ही चली गई है। तो आंसर इसमें क्या बन गया आपका? सी ऑप्शन बन गया। यस, सी ऑप्शन बन गया जी करेक्ट आंसर। <clears throat> एक बच्चा लिख रहा है, आई थिंक मलिक लिखा, मेरे को मलिक दिखा, तो वो बच्चा लिख रहा है कि 1986 के अंदर ओजोन होल लिखे देखने को मिला, बिल्कुल देखने को मिला अंटार्कटिक में, अंटार्कटिक में देखने को आपको मिला। और इसके लिए एक प्रोटोकॉल साइन हुआ था, that is called Montreal protocol. Montreal protocol 1987 का, ताकि जो है हमारे जितने भी ओजोन लेयर के सब्सटेंस हमें खत्म करते हैं तो उसको हम बचा सके, मतलब वो ओजोन खत्म ना हो सके हमारी। तो ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल साइन हुआ था। आंसर इज सी ऑप्शन। चलिए जी <clears throat> ये बताओ फटाफट, ये सबको पता होना चाहिए, ये मैंने एक्सप्लेनेशन में पता नहीं कितनी बार डिस्कस किया है क्वेश्चन, कि जो बुलेट प्रूफ मटेरियल होता है आपका ये जैकेट्स वगैरह के अंदर, तो वो कौन सा मटेरियल यूज करते हैं, बुलेट प्रूफ मटेरियल जो होता है ये कौन सा मटेरियल होता है इनमें से, तो बताइए फटाफट। यस, बिल्कुल सही आंसर, ये है केवलर, सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। बिल्कुल केवलर यूज किया जाता है। बुलेट प्रूफ जितने भी वेस्ट वगैरह होती है ना पहनते हैं वो बुलेट प्रूफ, वो केवलर होता है। अगेन आपके बुलेट प्रूफ शीशे, जो एरोप्लेन गाड़ियां वगैरह होती हैं, ठीक है, उसके अंदर एक आपका पॉलीमर होता है Lexan. Lexan is a polymer जो यूज किया जाता है as a bullet proof material में यूज किया जाता है, ठीक है, ये याद रखना। बाकी यहाँ पे जो ऑप्शन है वो याद कर लो, रेयॉन याद कर लो, rayon very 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 important है। रेयॉन जो होता है ये आर्टिफिशियल सिल्क होती है, आर्टिफिशियल सिल्क, और ये बनती कहाँ से है? सेलुलोज से, सेलुलोज से बनती है, ठीक है, ये याद रखना है आपको। बाकी नायलॉन वगैरह है, जितने भी कारपेट्स, चप्पल, ये सारे नायलॉन वगैरह की बनती हैं, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बन गया आपका? सी ऑप्शन बन गया जी, बिल्कुल सी ऑप्शन बन गया। लगाइए जी अगला लगाइए, बच्चे बहुत जल्दी जल्दी आंसर दे रहे हैं आज तो मजा आ गया। <clears throat> A bomb explodes on the moon, you will hear its sound on the earth after. बहुत इसकी हिंदी नहीं है, है ना? ओके, तो क्वेश्चन लिखा हुआ है, एक बॉम्ब है, हमने मून के ऊपर एक्सप्लोड किया, हमें कितनी देर बाद सुनाई देगा? देखिए अब इसमें <laughs> कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए डाल देते हैं वो ऐसे क्वेश्चन। 1.3 सेकंड में आपकी लाइट पहुंचती है, जो हमारी सन से, जो मून की लाइट होती है धरती के ऊपर 1.3 सेकंड में पहुंचती है, लेकिन आवाज कब आएगी? भाई आवाज कभी भी नहीं आएगी, कहीं से भी जोर लगा लो आवाज नहीं पहुंचेगी। 96 का डी आंसर बनेगा। अब आप कहेंगे सर ऐसे कैसे साउंड क्यों नहीं पहुंचेगी? क्योंकि साउंड को ट्रेवल करने के लिए, साउंड को ट्रेवल करने के लिए एक मीडियम की जरूरत होती है। अगर आप मीडियम में नहीं बैठे हो कहीं पे भी आपको आवाज़ नहीं सुनाई नहीं देगी, ठीक है, दैट इज द मतलब करेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ साउंड। अब जो मून है, मून के पास तो एटमॉस्फेयर ही नहीं है, मून का जो है वायुमंडल ही नहीं है, तो आप सुनेंगे कैसे? तो फिर आप कहोगे कि सर अच्छा ये बताओ फिर जब जो ये एस्ट्रोनॉट्स वगैरह होते हैं, ये मून वगैरह के ऊपर जाते हैं, तब तब कैसे बात करते हैं ये, कैसे बात कर सकते होंगे? सिर्फ रेडियो सिग्नल से बात करते हैं ये। उस टाइम पे रेडियो सिग्नल्स होते हैं, उससे बात करते हैं, तब जाके इनको पता लगता है अच्छा ये है, मतलब ये बात कर रहे हैं वो, लेकिन साउंड नहीं सुनाई देगी, ये आपको याद रखना है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? डी ऑप्शन बनेगा। D option is the right answer, D option. Next लगाइए जी, ये बताएंगे आप लोग, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताओ फटाफट इसका आंसर बताओ। British achieved political power in India after which of the following? अंग्रेजों ने पॉलिटिकल पावर हासिल करी, पॉलिटिकल मतलब दखल अंदाजी देने लगे पॉलिटिक्स में, तो ये कौन सी लड़ाई में करी? अब आपको याद होगा अंग्रेजों की वैसे तो लड़ाइयाँ तो बहुत सारी हुई हैं, इन्होंने लड़ाई तो बहुत सारी हैं, लेकिन जो एग्जैक्टली पहली लड़ाई हुई थी वो किसके साथ हुई थी? आपके नवाब ऑफ बंगाल के साथ। उसका क्या नाम था? सिराजुद्दौला। अब क्या था, बंगाल के अंदर ट्रेड करने गए थे ये अंग्रेज, ट्रेड करने गए थे, तो उन्होंने क्या किया था, नवाब बंगाल, नवाब ऑफ बंगाल सिराजुद्दौला ने क्या किया था, दस्तक राइट दे दिए थे। What is the meaning of Dastak right? कि आप ड्यूटी फ्री ट्रेड कर लो। ड्यूटी फ्री ट्रेड का मतलब क्या है कि अगर मैं ये पेन वहां से खरीदने जाता हूं तो जो जो एक्चुअल में आया है पेन उतने में मुझे मिलेगा। लेकिन क्या हुआ, ये कंपनी को दिए हुए थे, like for example study IQ को दिए हुए थे। अब मैं वहां पे मैं अब ऑब्वियसली बात है मैं Study IQ में काम करता हूं, अगर मैं जहां वहां पे जाके वहां पे जाके मैं खुद कहूं कि ये तो भाई मुझे दे, मैं टैक्स फ्री लेना है, मतलब मैं टैक्स फ्री ले आता हूं, मतलब उसने कंपनी को बोल रखा था कि भाई तुझे टैक्स फ्री है, ठीक है ना, कि मुझे टैक्स फ्री है, बंदों को टैक्स फ्री नहीं है, कंपनी को टैक्स फ्री है, अगर कंपनी मंगाएगी तो, ठीक है। तो यही वो अंग्रेजों का चार, मतलब अंग्रेजों के साथ ऐसा हुआ था। अंग्रेज जो है, अंग्रेज जो लोग हैं, शासक जो बैठे थे, वो रूल करने लगे और वो अपना टैक्स फ्री सारी चीजें खरीदने लग गए, जिसके कारण सिराजुद्दौला ने पकड़ के जेल में डाला 1756 में। तो कौन सी ट्रेजेडी हुई थी? Black hole tragedy. बट उसके बाद जो लड़ाई हुई, बैटल ऑफ प्लासी का युद्ध हुआ तेईस जून, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को युद्ध हुआ। किसके बीच में? सिराजुद्दौला और किसके बीच में? रॉबर्ट क्लाइव के बीच में। जीता कौन था? रॉबर्ट क्लाइव जीता था। कौन जीता? रॉबर्ट क्लाइव जीता। समझ आ गया जी, बिल्कुल सही, रॉबर्ट क्लाइव जीता। रॉबर्ट क्लाइव जीता और सिराजुद्दौला को हारा गया। एक्चुअली क्या था, जो मीर जाफर था, मीर जाफर था, मीर जाफर ने सारे सेना के राज, सारी इंफॉर्मेशन रॉबर्ट क्लाइव को बता दी थी, जिसके कारण ये पंगा पड़ा था, ठीक है। बट अदरवाइज रॉबर्ट क्लाइव को, रॉबर्ट क्लाइव इनको हरा नहीं सकता था। बट उसके बाद जो है बैटल ऑफ बक्सर हुई। बैटल ऑफ बक्सर, बक्सर लड़, बक्सर की लड़ाई किसमें हुई? मुनरो और सत्रह सौ चौंसठ में हुई थी ये। मुनरो और शुजादौला, शुजादौला ये कौन था? नवाब ऑफ अवध, अवध का नवाब था। और बंगाल का नवाब था मीर कासिम, और मुगल एम्परर था शाह आलम द्वितीय, शाह आलम द्वितीय। और मुनरो ने तीनों को हरा दिया। इससे इससे क्या होगा, पॉलिटिकल तो छोड़ो, अब तो पूरा ही रूल करने वाले हैं ये। इलाहाबाद की संधि साइन हुई कि भाई तू अब पपट बन के रखे बैठेगा, सब कुछ हमारे पास है, समझ आ गया। तो इसका मतलब ये आंसर बना जी आपका ए ऑप्शन बनेगा, ए ऑप्शन बनेगा। बाकी यहाँ पे जो बैटल ऑफ पानीपत लिखा हुआ है, पानीपत की तीन लड़ाइयाँ हुई हैं, मैं ईयर बोलूंगा, बाकी सबको आपको पता है। 1526, चलो बता देता हूँ, बाबर और इब्राहिम लोदी, रुका नहीं जाता कहीं, रुका ही नहीं जाता होता बताने से कि चलो ये शॉर्ट कर लो, ये शॉर्ट कर लो, वो शॉर्ट कर लो, होता ही नहीं है मेरे से, मैं बता ही देता हूँ। 1526 जो लड़ाई हुई थी <clears throat> बाबर और इब्राहिम लोदी की। 1556 की लड़ाई हुई थी आपकी अकबर और हेमू की, अकबर की साइड से बैरम खान लड़ा था। 1761 की लड़ाई हुई थी, 1761 की लड़ाई हुई थी, जिसमें अहमद शाह अब्दाली और मराठा लड़े थे, ठीक है, अहमद शाह अब्दाली जीता था, ऑब्वियसली बात है। और सदाशिव राव की लड़ाई हुई थी, जो अभी मूवी आई थी अर्जुन कपूर एंड संजय दत्त वगैरह की, वो बैटल ऑफ पानीपत की लड़ाई थी 1761 की, क्लियर। और प्लस और यहाँ पे बैटल ऑफ वेंडी वॉश लिखा हुआ है, वेंडी वॉश का युद्ध हुआ था 1760 में हुआ था, 1760 में हुआ था, ठीक है, और फ्रेंच के अगेंस्ट हुआ था, फ्रेंच को हरा दिया गया था। बिल्कुल जी, लगाइए सर 98 लगाइए। 98 क्वेश्चन देखो क्या कहता है, इनमें से कौन सा ऐसा बंदा है, कौन सा ऐसा पर्सन है जो ना सोसाइटी के ना धर्म के कामों में इन्वॉल्व ही नहीं था, ना सोशल ना रिलीजियस, मतलब सोशल एंड रिलीजियस, सोसाइटी में ना ही धार्मिक कामों में इन्वॉल्व नहीं था। राजा राम मोहन राय तो बिल्कुल इन्वॉल्व थे भाई, ब्रह्मो समाज बनाया था 1828 में कलकत्ता में, ये तो थे ही। सती प्रथा खत्म करवाना, इंग्लिश एजुकेशन को प्रमोट करना, ये काम किया था। ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ये भी तो थे। ईश्वर चंद्र विद्यासागर जो थे, इन्होंने क्या किया था, विडो रिमैरिज के लिए बहुत काम किया था, विधवा का पुनर्विवाह करवाओ, ठीक है, इन्होंने काम किया था। तीसरा है ज्योतिबा फूले। ज्योतिबा फूले तो आपको पता होगा, सत्याशोधक समाज, सत्याशोधक समाज जो महाराष्ट्र के अंदर किया गया था, एंटी कास्ट मूवमेंट, मतलब ब्राह्मण्स को ज्यादा, मतलब इन्होंने कहा था कि ब्राह्मण्स को नहीं ज्यादा मानना, जो आ, हमारी शूद्र क्लास है, कास्ट कास्ट मतलब लोअर कास्ट है, उनके ऊपर इन्होंने काम किया। विमेन विमेन एम्पावरमेंट के लिए, विमेन एजुकेशन के ऊपर काम किया इन्होंने, ठीक है। बाकी जो यहाँ पे लिखा हुआ है डी ऑप्शन, ये नहीं है, ये तो हिंदी लिटरेचर के आपके वो है, हिंदी लिटरेचर के, that is Bharatendu Harishchandra. सो 98 का आंसर क्या बनेगा आपका, डी बनेगा। यस, 98 का डी बनेगा, ठीक है जी। चलिए जी 99 लगाओ सर। <clears throat> Not a fundamental duty, मौलिक कर्तव्य इनमें से कौन सा नहीं है? मौलिक कर्तव्य जो कॉन्सेप्ट जो हमने लिया था वो रशिया से लिया है और 51 ए नंबर आर्टिकल में लिखा गया है, पार्ट 4 ए के अंदर लिखा गया है। रशिया से हमने बोरो किया था। स्वर्ण सिंह कमेटी की रिकमेंडेशन से 10 फंडामेंटल ड्यूटी ऐड करी गई थी बयालीसवां संशोधन के अकॉर्डिंग, बयालीसवां संशोधन 1976 का। लेकिन बाद में 11वीं ऐड करी गई थी जिसमें पेरेंट्स की ड्यूटी थी 6 से 14 साल के बच्चों को पढ़ाना, तो ये आपका 86 अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग ऐड किया गया था, छियासीवां संशोधन 2002 के अकॉर्डिंग। क्लियर? बट यहाँ पे अब क्वेश्चन ये है कि इसमें से फंडामेंटल ड्यूटी कौन सी नहीं है, देखेंगे कौन सी नहीं है। पहला है नेशनल फ्लैग, राष्ट्रीय ध्वज का सम्मान करना, बिल्कुल करना है जी, ये हमारी फंडामेंटल ड्यूटी है। दूसरा है भाईचारा को, सद्भाव को बढ़ावा देना, ब्रदरहुड और आपका हार्मनी को प्रमोट करना, ये भी है। To uphold and protect the sovereignty, मतलब जो आपकी संप्रभुता है उसको बनाए रखना, हम आज़ाद हैं ये बनाए रखना, ये भी सही है। चौथा है abolition of titles except military and academic, ये जो है आपका फंडामेंटल राइट में आता है। सो आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा। जो चौथा पॉइंट है ना वो आर्टिकल 18 में है, आर्टिकल 18 में है, तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, डी ऑप्शन बनेगा। चलिए जी अगला लगाइए। <clears throat> क्वेश्चन है इनमें से जो तापमान है, आवर्त तापमान, इसका जो अंतर है वो पूछ रहा है कि सबसे ज्यादा अंतर कहां पे देखने को आपको मिलेगा। सबसे ज्यादा जो अंतर देखने को मिलेगा, कहने का मतलब ये है कि दिन का रात का टेम्परेचर का बहुत एक्सट्रीम डिफरेंस। जैसे कि राजस्थान की अगर मैं बात करूं, राजस्थान वगैरह में क्या होता है कि टेम्परेचर डिफरेंस बहुत सारा होता है। कैसे होता है? दिन के टाइम पे गर्मी, रात के टाइम पे ठंड। क्यों होता है? अब क्वेश्चन है क्यों होता है? क्योंकि वहां पे क्या है, सैंड, सैंड है वहां पे, मिट्टी है। तो मिट्टी क्या करती है, मिट्टी की पावर होती है जल्दी हीट लेना और जल्दी हीट छोड़ना, ठीक है। तो ऐसा क्या करते हैं, धरती सुबह के टाइम पे तो हीट ले लेती है और रात के टाइम पे जल्दी हीट छोड़ देती है, तभी वहां पे ठंड हो जाती है। और इसको हम क्या कहते हैं, स्पेसिफिक हीट, विशिष्ट उष्मा। स्पेसिफिक हीट, विशिष्ट उष्मा इसकी क्या है, कम है, जिसके कारण ये दिन का रात का टेम्परेचर का डिफरेंस देखने को आपको मिलता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा। डेजर्ट के अंदर आपका टेम्परेचर डिफरेंस देखने को आपको बहुत सारा मिलता है, ए ऑप्शन बनेगा right answer. Clear, A option. ये जो क्वेश्चन था ये हमारे सुबह के जो रह गए थे वो है। अभी कुछ क्वेश्चन मैंने static जीके के डाले हैं, वो पढ़ो। चलिए जी लगाइए, पढ़ने हैं ये, भागना नहीं है, पढ़ने हैं ये क्वेश्चन। क्वेश्चन है द गवर्नमेंट एजेंसी जो आपकी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स को स्टैंडर्डाइज करती है, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स को स्टैंडर्डाइज करती है, वो कौन सी है? कुछ ही क्वेश्चन है इसमें, ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है।
आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? That is directorate of marketing and inspection. First question का जो आंसर बनेगा वो बनेगा दूसरा option, directorate of marketing and inspection जो है ये काम करता है। अब यहाँ पे जो वर्ड लिखा हुआ है, जैसे आपका food and food corporation of India, FCI. FCI कब बना था? 1965 में। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली के अंदर। पहले इसके हेडक्वार्टर चेन्नई में थे, अब दिल्ली के अंदर हैं। फिर लिखा हुआ है bureau of Indian standard, BIS, bureau of Indian standards. ये क्या करते हैं, जैसे सोना चांदी हाल हालमार्क्स का थब्बा होता है ना, धब्बा मतलब जो भी स्टैंप होती है वो कौन लगाता है? ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स लगाता है। क्लियर, ध्यान रखना। फिर लिखा हुआ है central central statistical organisation, CSO. CSO तो आपको पता होगा क्या करता है, नेशनल इनकम वगैरह, राष्ट्रीय आय, इन्फ्लेशन के बारे में बताना, ये सब कुछ इनका काम है। चलिए जी आगे लगाइए। रेनबो कोलिशन, ये टर्म यूज होती है पॉलिटिक्स में। ये टर्म्स किसने यूज करी थी? रेनबो कोलिशन जो टर्म है ये किसने यूज करी थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अंदर क्या था, एशिया, अफ्रीका और ब्रिटेन के लोग, अंग्रेज लोग, ठीक है, सारे के सारे मिलके जो है अफ्रीकन, अमेरिकन और एशियन सब लोग मिलके जो है और वाइट प्रोफेशनल्स मिलके क्या करेंगे, विमेन को एम्पावरमेंट करेंगे। और ये टर्म किसने यूज करी थी? ये यूज करी थी बराक ओबामा ने। दूसरा ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा, तभी ये जीते थे, बराक ओबामा ने ये वर्ड यूज किया था। चलिए जी अगला, BRICS new development bank has been set up for. जो ब्रिक्स का न्यू डेवलपमेंट बैंक था ये क्यों सेटअप किया गया था? Why it why it is setup, क्यों क्यों किया गया था? अब ब्रिक्स क्या है? Brazil, Russia, India, China and South Africa. अब इनका जो उद्देश्य था, इनका उद्देश्य सिर्फ ये था कि इन्होंने सस्टेनेबल सतत विकास करना है अपने देशों के साथ और प्लस जो भी ब्रिक्स के नेशन है उनके साथ। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? Funding infrastructure project in the emerging economies for the sustainable development. Answer इसमें क्या बनेगा? ए बनेगा। और जो इनका बैंक है that is called NDB, new development bank है इसका है, शंघाई चाइना के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। और इनके जो अभी रिसेंटली चीफ अपॉइंट किए गए थे, बताएंगे आप इनके जो आ, इनके जो अभी रिसेंट चीफ अपॉइंट किए गए थे वो कौन थे? यस, मैंने Current Affairs में बहुत बार आपको बताया है, मार्कोस मार्कोस प्राडो त्रियोजो, ठीक है, मार्कोस प्राडो त्रियोजो ये अभी रिसेंटली अपॉइंट किए गए थे एनडीबी के आपके हेड अपॉइंट किए गए थे। ये बंद करो यार, ठीक है। तो शंघाई चाइना इसके हेडक्वार्टर हैं, शंघाई चाइना इसके हेडक्वार्टर हैं, एनडीबी के शंघाई चाइना इसके हेडक्वार्टर हैं, ये ध्यान रखना है आपको। क्लियर? यस। आंसर इसमें क्या बन गया जी आपका? ए ऑप्शन बन गया। नेक्स्ट लगाइए, टैक्सोनॉमी एक साइंस है, ये किसके बारे में डील करती है? What is the meaning of taxonomy? अगर हम कोई भी स्पीशीज जो ढूंढ लेते हैं, कोई भी स्पीशीज अगर हम ढूंढ लेते हैं, उसका नाम रखते हैं, उसको बताते हैं प्लांट है, एनिमल है, बैक्टीरिया क्या है, प्रॉपर तरीके से सब चीज़ें करते हैं, तो उसकी स्टडी को हम बोलते हैं टैक्सोनॉमी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? फोर्थ क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा दैट इज सी ऑप्शन बनेगा, क्लासिफिकेशन। टैक्सोनॉमी के फादर कौन है? Linnaeus. Linnaeus is the father of taxonomy. और लीनियस ने बताया था टू किंगडम क्लासिफिकेशन, प्लांट्स और एनिमल्स के बारे में। पांच किंगडम किसने बताया था? आर एच विटकर ने, आर एच विटकर ने बताया था। ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो आंसर इसमें क्या बन गया भाई? सी ऑप्शन बन गया, right answer C option, yes. चलिए जी अगला लगाइए। Captain Rakesh Sharma Soviet space programme में गए थे, ये कौन सी ईयर में गए थे? ये हमारे स्पेस में जाने वाले एकमात्र भारतीय हैं, पहले भारतीय हैं, और ये गए थे 1984 के अंदर, 1984 के अंदर गए थे, पहले स्पेस में जाने वाले व्यक्ति 1984 में गए थे ये। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, यस डी ऑप्शन बनेगा। नेक्स्ट लगाइए, सिक्स्थ क्वेश्चन देखो, Obra known for, what is Obra? Obra क्या है? सो, ओबरा जो है यूपी के अंदर है, ये थर्मल पावर स्टेशन है। तो देखो ऑप्शन क्या बनेगा, फोर्थ ऑप्शन बनेगा, थर्मल पावर स्टेशन है। अब इससे आपको ओखला वर्ड से कंफ्यूज नहीं करना, ओबरा यूपी में है, ओखला, ओखला एक अलग नाम है, ओखला जो है बर्ड सेंचुरी है, ये कहां पे है? नोएडा में, यूपी के अंदर। ये भी यूपी के अंदर है, लेकिन नाम क्या है इसका? ओखला। ओखला बर्ड सेंचुरी है, गलत नहीं करना है। ओबरा जो है थर्मल पावर स्टेशन है और ओखला जो है नोएडा के अंदर बर्ड सेंचुरी है। नेक्स्ट लगाइए, वर्ल्ड का सबसे बड़ा स्टैचू महात्मा गांधी जी का ये कहां पे है? ये बताइए कहां पे है गांधी जी का सबसे बड़ा जो स्टैचू है? वो है that is in the Patna, yes Patna Bihar के अंदर है, बी ऑप्शन बनेगा। अगर अच्छा मैं आपसे ये पूछ लूं कि गांधी जी को गा, किस पर्सन को बोला जाता है Gandhi of Bihar? Gandhi of Bihar किसको बोलते हैं? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। गांधी ऑफ बिहार डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बोलते हैं, ठीक है, ये याद रखना। तो आंसर इसमें क्या बन गया आपका? बी ऑप्शन बन गया, Patna is the correct answer. Next, इनमें से रिन्यूएबल कौन सा है? नवी नवीनीकरण, नवीनीकरण का मतलब क्या होगा? जो चीज दोबारा से बन सकती है, नई चीज बन सकती है। तो इनमें से यूरेनियम, कोल, नेचुरल गैस, ये दोबारा से हम बना नहीं सकते, दोबारा से ये बन नहीं सकते। क्यों नहीं बन सकते? क्योंकि ये खराब होंगे, ऑब्वियसली बात है, अगर एक बार यूज करते दोबारा नहीं बनेंगे, नॉन रिन्यूएबल है। टिम्बर बन सकता है, पेड़ लगाओ टिम्बर बनी जाएंगे। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? थर्ड ऑप्शन बनेगा, timber is the correct answer, timber is the correct one. Next लगाइए, India wins freedom, India wins freedom ये पुस्तक किसने लिखी थी बताइए? इंडिया विंस फ्रीडम जो लिखी थी मौलाना अबुल कलाम आजाद जी ने लिखी थी। सेकंड ऑप्शन बनेगा, थर्ड नहीं है ये, सेकंड ऑप्शन बनेगा मौलाना अबुल कलाम आजाद। और इन्होंने अल हिलाल का पेपर भी लिखा था, अल हिलाल। और ये पहले हमारे देश के एजुकेशन मिनिस्टर भी रहे हैं, हमारे देश के पहले शिक्षा मंत्री। फिर जवाहरलाल नेहरू की भी याद कर लो एक, डिस्कवरी ऑफ इंडिया, भारत की खोज, जवाहरलाल नेहरू जी की। क्लियर। और इस बुक में इन्होंने राजा राम मोहन राय को क्या बोला था? The modern man of India word use किया था, याद रखना है आपको। नेक्स्ट लगाइए सर, दसवां क्वेश्चन लगाइए। दसवां क्वेश्चन देखो क्या कहता है, रिक्टर स्केल। रिक्टर स्केल जो है ये क्या मापता है? मैंने आपको बताया था अर्थक्वेक याद करना है। अर्थक्वेक में दो चीजें आपको याद करनी है, दो स्केल याद करने हैं आपको। एक तो है आपका रिक्टर स्केल और एक आपका मर्कली स्केल। ठीक है, रिक्टर स्केल जो मापता है ये मैग्नीट्यूड मापता है, मैग्नीट्यूड, और मर्कली स्केल क्या मापता है आपका इंटेंसिटी, इंटेंसिटी। ठीक है, तो यहां पे आंसर क्या बनेगा, देखो क्या बनेगा इसका आंसर, इसका आंसर क्या बनने वाला है। इसमें ये ऑप्शन इन्होंने गलत डाल दिया, ऑप्शन इन्होंने गलत डाल दिया। इसका जो आंसर बनेगा वो, इसका जो आंसर बनेगा वो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम तीसरा लगाएंगे, ठीक है। लेकिन अदरवाइज इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, वैसे क्वेश्चन गलत है, ये एग्जामिनर ने गलत डाला है। रिक्टर स्केल जो है वो आपका एक्चुअली मैग्नीट्यूड मापता है और मर्कली स्केल इंटेंसिटी मापता है, ये आपको याद रखना है, गलती से गलती नहीं करनी, ठीक है। इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप सी टिक कर दोगे, ठीक है, क्योंकि एग्जामिनर ने इसे सोच के डाल दिया, लेकिन एग्जैक्ट आंसर इसका क्या है, मैग्नीट्यूड रिक्टर स्केल का। क्लियर। और जो ग्राफ बनाते हैं दैट इज कॉल्ड सीस्मोग्राफ, ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे वर्ड लिखा हुआ है ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी को मापने के लिए दैट इज हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर बनेगा। क्लियर, हाइग्रोमीटर बनेगा। क्लियर हो गया जी। अब बात करते हैं, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था, तो सुबह मिलेंगे सुबह चार बजे Current Affairs में, जिसमें आपके पूरे Current Affairs डिस्कस किए जाएंगे। छः महीने आठ महीने के पुराने भी मैं डिस्कस करूंगा और इसमें क्विज डालूंगा। नौ बजे जीएस की क्लास, अगेन साढ़े पाँच ये वाली क्लास। एंड प्लस अब आपको इस पीडीएफ कहाँ पे मिलती है, लेक्चर की इन्फॉर्मेशन कहाँ पे मिलती है, कई लोगों को पता ही नहीं लगता लेक्चर हो रहा है नहीं हो रहा, तो आप यहाँ पे ज्वाइन कर लो मेरे साथ dr vipan goyal के टेलीग्राम चैनल से। यहाँ पे सारे लेक्चर, सारी information, paid courses, free classes, PDF, lectures, सब कुछ यहाँ पे शेयर किया जाता है। और प्लस दूसरा, मेरे इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, कोई बात मेरे से पूछनी हो dr vipan goyal के नाम से आप मुझे ज्वाइन कीजिए मेरे साथ और मेरे साथ कनेक्ट होकर जुड़ जाइए, ठीक है। और कुछ भी पूछ सकते हैं मेरे से। प्लस मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, the one is the ten thousand MCQ course. ये जो कोर्स है इसके अंदर हम बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से मैंने कवर की हैं चीज़ें, बहुत डिटेल में चीज़ें डिस्कस करी हैं कि आपका exam में कोई चीज़ ऐसा हो ही ना कि जो आपसे वो मतलब छोड़ ले, मतलब वो ऐसी कोई चीज़ ही ना हो कि आपसे वो चीज़ निकल जाए, ठीक है। तो मतलब बहुत डिटेल में डिस्कस किया हुआ है क्वेश्चन इसमें। और दूसरा हमारा कोर्स है जीएस कोर्स। जीएस कोर्स जो है हमारा थियरी कोर्स है, ये बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है किसी भी exam की, railway, SSC, defence, state PCS, state exam, कोई भी exam की तैयारी कर रहे हो, ये कोर्सेज आपको दोनों बहुत जबरदस्ती से हेल्प करेंगे, मैं आपको बता दूं, ठीक है।
तो ये कोर्सेज परचेज कीजिए। कैसे परचेज करेंगे? Study IQ ऐप से। Study IQ ऐप डाउनलोड कर लेना, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना, या फिर आप अपना जो भी प्ले स्टोर है वहाँ से, या फिर नीचे लिंक मिल जाएगा वहाँ से। तो आपको ऐसे नजर आएगा, बेस्ट सेलिंग कोर्स नजर आ जाएगा होम पेज के ऊपर। जैसे बेस्ट सेलिंग खोलोगे ना तो वहाँ पे व्यू ऑल का बटन है, तो जीएस कोर्स आपको नजर आएगा जो हमारा थियरी कोर्स है दूसरे तीसरे नंबर के ऊपर, और लास्ट में नजर आ जाएगा आपको ten thousand M C Q course. Clear? तो इन कोर्सेज को आप परचेज करके तैयारी कर सकते हैं। जीएस कोर्स के अंदर आप एक कोड लगा लेना वीआईपी 500, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और ये कोर्स आपका ईएमआई के ऊपर अवेलेबल है और बहुत बहुत ज़्यादा मेहनत से मैंने कोर्सेज बनाए हैं दोनों, ठीक है, और बहुत बच्चों को पसंद भी है, ठीक है जी। सो अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं पाँच मिनट यहाँ पे हूँ, बिल्कुल पाँच मिनट मैं यहाँ पे हूँ। ये जो बच्चे हैं ना आते हैं उठ के सो के, फिर कहते हैं कि सर क्लास इतनी जल्दी ख़त्म क्यों हो गई है, 45 मिनट से गला बैठी जा रहा है मेरा, सुबह दो घंटे की क्लास है। इतना क्लासेस की मत तरफ मत ध्यान दिया करो, पढ़ने की तरफ ज़्यादा ध्यान दिया करो। जितनी चीज़ें हमने करी है ना उसको नोट डाउन करके फटाफट रिवीजन, ऐसा नहीं ये चैनल छोड़ के दूसरे चैनल पे हम चले गए, ये नहीं होता, ऐसी पढ़ाई नहीं होती। क्लास के टाइमिंग मैं अभी डाल दूंगा वहाँ पे, आपके टेलीग्राम पे मैं डाल दूंगा अभी। कोर्स की प्राइसेस आई थिंक 2000 है, अगर आप डिस्काउंट वगैरह लोगे तो 2000 में मिल जाएगा आपको। चलो गाइज मैं अभी uh, चलता हूँ। ये एंड्रॉयड ऐप है, बिल्कुल है। अगर कोई भी डाउट हो ना आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर देना मेरे से जुड़ के, और कुछ भी पूछ सकते हो वहाँ पे। So guys take care, bye bye, जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।